हरे कृष्ण दोस्तों, जीवन में हर व्यक्ति कुछ अलग करना चाहता है, सभी क्षेतर में ये लागू होता है आजकल के जमाने में ये टेक्नोलिजिकल डेवलप्मेंट्स की वजह से संगीत प्रेमी भी बहुत हुए हैं जो काराओ के ट्रैक्स पर यूट्यूब, स्टारमेकर, फेस्बुक इनका प्रयोग करते हैं ये सारे प्लैटफॉर्म्स पर काराओ के सिंगर्स के कंटेस्ट भी होते रहते हैं लेकिन अक्सर होता क्या है ऐसे काराओ के सिंगिंग कंटेस्ट में वो घसे पिते गाने ही गाये जाते हैं और ये गायोकों की जो इच्छा रहती है कि हम औरों से कैसे अलग हैं ये बताने की वो इच्छा अधुरी रह जाती है इसी बात को मद्दे नजर रख कर हमने आयोजन किया था काराओ के सिंगिंग कंटेस्ट का जिसका नाम था क्लासिकल वोईस सिंगिंग कंटेस्ट ये अलग इस तरह से था कि जो सिंगर्स थे उनको कोई भी एक गीत ऐसा गाना था जिसमें छोटा या बड़ा सरगम का पैच हो जैसे वो जब दीब जले आना में है ना नीरेगर रेगर मागरे साधानी पापा माँ ऐसा सरगम पैच तो जिन कंटेस्टेंस ने इंट्रेस्ट दिखाया था उनको मैंने कहीं सारे ऐसे गीतों की लिस्ट भी दी थी जिन पे उन्होंने प्रैक्टिस की अगले फ्रेम्स पे आप देखोगे ये जूम प्रैटफॉर्म पर हमने जो कारेक्रम रखा था इसमें ये कंटेस्टेंस गा रहे हैं और सारे के सारे कंटेस्टेंस ने बहुत ही खूब परफॉर्फॉर्मस दिया वो छोटा या बड़ा सरगम पैच उनके गानों में जो थ हां वो सही धंग से उन्होंने गाया कुछ इसी तरह हम सिंगर्स के लिए कंटेस्ट अलग-अलग थीम्स पर रखते हैं जहां पर उनको ये मौका मिल जाता है कि वो कुछ अलग करके बताए ये जूम प्लैटफॉर्म पर जो कंटेस्ट हुई है इसमें आप डिस्टिर्बि को आप छोड़ कर इन सिंगर्स में जो कोशिश की है वो कोशिश को देखिए आपको जरूर इससे इंस्पिरेशन मिलेगा अगले फ्रेम्स पर आप देखोगे स्री रामचंद्र गोखले जी गाना गा रहे हैं 1963 में रिलीस्ट फिल्म दिल ही तो है से लागा चुनरी में दा वो जितनी कॉंफिडेंस से उन्होंने गाया उतनी ही कॉंफिडेंस से इस गाने के सारे तराने भी उन्होंने गाए इस गाने का म्यूजिक है रोशन जी का लिरिक्स लिखे हैं साहिर लुद्वियान वी जी ने और इसे गाया है मन्ना डे जी ने कैसे लागा चुनरी में दागे चुपाओ, कैसे लागा चुनरी में दागे हो गई मैली मोरी चुनरी याँ, कोरे बदन सी कोरी चुनरी याँ, हो गई मैली मोरी चुनरी याँ, कोरे बदन सी कोरी चुनरी याँ, आ जाके बाब उन से नजरे मिलाओ, कैसे घर जाओ, कैसे लागा चुनरी में दागे चुपाओ, कैसे लागा चुनरी में दागे चुपाओ, कैसे लागा चुनरी में दागे कैसे लागा चुपाओ, कैसे लागा चुनरी में दागे कैसे बूल गई, भूल गई सदूर, कैसे ये विताओ, कैसे घर जाओ, कैसे लागा चुनरी में दागे चुपाओ, कैसे लागा चुनेरी मिलाग, चुपाओं कैसे लागा चुनेरी मिलाग कुरिच नर्यात मौरी मेल है माया जाले कुरिच नर्यात मौरी मेल है माया जाले वो दुनिया मौरे बाबुल का घर, ये दुनिया ससुराल खाँ जाके बाबुल से नजरे मिलाओं कैसे घर जाओं कैसे लागा चुनेरी मिलाग चुपाओं कैसे लागा चुनेरी मिलाग प्रिच नर्यात मौरे जाले गु आपके होगा हैाना हुष खुचिक है। नियुदैंग देवादादाम गनलभी सर्भाहा माए दरण वादयर सर्भाह क्या होगा है कैम आहाना है Süß पादके आहां मेप 19 परत नहीं परन जाजर जन चनननन न दिरदीयमत न शो मालाक करना दो न दिर न दिर न दिरना करना दिर न कि उस एस हम फार कम वह करे नहीं कि अपूआ। कि अपुआ। कि अपूए्चु पुआ। कि अपुआ हुआ। कि अपूए। कि अपूए। ढिव्दोन ग्रोंधा। प्रावा वावा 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 वाव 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 रामचंद्र साहिब हैट्स आफ टू यू वाट्स अप वीडियो काई जूम या गूगल मीट के जरिये ऑनलाइन संगीत एकना और संगीत पाठ करना है बहुत आसान गाने या बजाने में खटका, मूर्की, मींड, गमक जैसी हरकते लेने से ही गाना मधुर कहलाता है आपकी संगीत शिक्षा शुरू करने के लिए एक बार हमसे फोन पर बात कर लीजिए और समझ लीजिए संगीत अभ्यास क्या होता है और आपके सुविधा जनक वक्त में ये अभ्यास आप कैसे कर पाओगे ये हमारा पिछले दस साल का अनुभव है